सबसे पहले नजर बड़ी खबरों पर गले तक मलबे में धसर शक्स को सेना और सियार पेफ के जवानों ने निकाला उत्राखंड के पहाड़ों पर हो रहा है भूस खलर उन्नाव गैंग रेप पिड़ित के हाथ से की जांच करने राय बरेली में घटनास्थल पर पहुंची सीबियाई के टीम पिड़ता की सुप्रीम कोट को लिखी चिठी पर कोट ने मांगी यूपी सरकार से रिपोर्ट कल होगी सुनवाई समयजवादी पार्टी ने किया परदशन सोलापूर में बैंक की इमारत की छट धसी करमला इलाके में हुआ हाथ सा एक की मौत मलबे में दबे 25 लोगों को निकालने का काम जारी यूपी के रामपूर से आजम खान के बेटे अब्दुल्ला आजम को पुलिस ने हिरासफ में लिया अली जोहर्ज यूनिवसिटी में छाफे मारने गई पुलिस से बदसुलू की गारों कल यूनिवसिटी से मिली थी चोरी की 2000 किताबे तीन तलाग बिल पास होने पर देश भर में मुस्लिम महिलाएं माना रही हैं खुशी विरोधी दल एक दूसरे पर फोड़ रहे हैं विश्वास घात का ठिकड़ा कॉंगरस न कहाँ सदन में चुपके से लाए गया था बिल कैफे कॉफे डे के मालिक वीजी सिधात की मौत को कॉंगरस ने बताया संदिक टैक्स के लिए प्रताणा के लगाए आरोप नित्रावती नदी के गिनारे मिला था वीजी सिधात का शव राजिस्तान के भरतपूर में उलका पेड़ी गिरने से खेत में हुआ 20 फीट का सुरा पास के खेत में काम कर रहे किसान बाल-बाल बच्चे पाकिस्तान के कोटा में तहरीके तालिबान पाकिस्तान ने थाने के बाहर किया विस्पोर पांच की मौत बत्तिस जख्ट अफगानिस्तान के हिरात कंधार आईवेप पर भी महिलाओं और बच्चों की बस पर आतंकी हमला 34 की मौत उत्तर कोरिया ने एक हफ़ते में दूसरी बार लॉंच की मिसाईली दक्षिन कोरिया ने कहा फिर बढ़ेगा तनाओ अमेरिका ने कहा छोटी दूरी की मिसाईली लॉंच की है देश और दुनिया की तमाम बड़ी ख़वरें आपको दिखाए लेकर उससे पहले जम्मू कश्मीर से आई एक तस्वीर आपको दिखाते है चात्रों को बचाने के लिए सेना की मदद लेनी पड़ी सेना की जवानों ने काफी मशक्कत के बाद चारों चात्रों को सेलाव के बीच से सुरक्षित बाहर निकाला आपको बता दे कि फुल दूब जाने की वज़ह से दस गाउं से संपर्क तूट चुट चुका है कितावें रखने के आरोब भी लगे हैं आज पुलिस की छापे मारी के दोरान जब आजम खान की बेटे अब्दुल्ला आजब ने बद सलू की की तो पुलिस ने उन्हें हिरासत में ले लिया उसके बाद लखनव से जो तस्वीरें पद्रफ की दिखी वो वाकई हैरान करने वाली थी लखनव में राजभवन के बाहर हंगामा पुलिस से भीड़े समाजवादी पार्टी के कारिकरता पहले अधिकारियों से कहा सुनी और फिर धक्का मुक्की समाजवादी पार्टी के नेता और कारिकरता यूपी के राजपाल का घिराओ कर रहे हैं सड़क पर हंग और तो और पुलिस से भी भीड़ने में पीछे नहीं हटे तस्वीरें लखनों की हैं जहां आजम खान के बेटे और समाजवादी पार्टी के विधायक अब्दुल्ला आजम के समर्थन में पार्टी कारिकरता राजभावन का खिराव करने पहुंचे तो उनकी पुलिस से भी फिड़ गए उन्होंने राजभावन में घुसने की कोशिस की जिसे पुलिस ने नाकाम कर दिया समाजवादी पार्टी के कारिकरताओं का विरोध प्रदर्शन तब सामने आया जब रामपूर में पुलिस एक्शन में दिखी वहाँ समाजवादी पार्टी के सांसत आजम खान की जोहर उन्वस्टी पर पुलिस ने दूसरे दिन भी छापा मारा बताया जा रहा है कि उन्वस्टी की लाइबरेरी से मदर्सा आलिया की चुराए गई किताबें बरामत होने के बाद दोबारा ये छापे मारी की गई बेचैन दिखे वहाँ पर आज फिर से कई ऐसी किताबें हैं जो बरामत होई हैं जो मदर्सा आलिया से चोरी होई थी इसके इलावा यहाँ पर जो मानने विधायक हैं उनके दोरा जो सर्च उप्रेशन चल रहा था उसमें कॉपट करने की जगा पे वहाँ पे बादा शुकंजा कसना शुरू किया जोहाँ इन्वस्टी के लिए जमीन कबजाने के आरोप में उनके खिलाप 28 केस दर्ज हो चुके हैं प्रशासन इस आरोप में उन्हें भू माफिया भिगोशित कर चुका है इससे पहले अब्दुल्ला आजम पर पुलिस का शुकंजा पहले भ चलिए बात उन्नाव की करते हैं उन्नाव में पीडिता को नियाय दिलाने के लिए अब सबकी नजने सरवोच अदालत पर हैं जिसने उत्तरपदेश सरकार से रिपोर्ट मांगिये वहीं दूसरी तरफ जाच के आदेश के बाद सीबी आई भी हरकत में आई है सीबी आई प पर समाजवाधी पाटी ने लखनों में सडक से लेकर राजधानी में संसत तक में विरोध परदर्शन किया वहीं इस मामले में सूप्रीम कोट भी सक्त नजर आ रहा है उधर अब सीबी आई की टीम भी एक्शन में नजर आ रही है रेप पीडित के साथ हुए हादसे की जा का एक्सिडेंट हुआ था माना जा रहा है कि जल्दी सीबी आई सेंगर से भी पूछताच कर सकती है देखिए यह संतोष का विशा है कि सीबी आई की टीम ततपरता के साथ घटना स्थल पे पहुँच गई और साक्ष संकलन कर रही है सुप्रिम कोट ने उन्नावरे पीडित के घरवालों की ओर से 12 जुलाई को सीजे आई को लिखी गई चिट्थी का संग्यान लिया है इस मामले में चीफ जस्टिस ने कोट की रजिस्ट्री से भी रिपोर्ट तलब की है सीजी आई ने पूछा है कि आखिर पीडिता की चिट्थी उनके सामने पेश करने में देरी क्यों हुई साथ ही अदालत ने यूपी सरकार से केस की पूरी रिपोर्ट और पीडिता की हेल्थ रिपोर्ट तलब की है इस मामले में इससे पहले भी दो बार पिडित परिवार सुप्रिम कोर्ट से गुहार लगा चुका है एक बार केस की यूपी से दिल्ली ट्रांसफर करने की मांग तो दूसरी बार आरोपियों की ओर से मिल लई धमकी की शिकायत के जरिये लेकिन दोनों ही बार अभी तक सुप्रिम कोर्ट से कोई रहात उन्हें नहीं मिल पाई है और यही वज़े है कि रजिश्टरी के रूख से नराज चीफ जश्टिस ने रजिश्टरी से रिपोर्ट तलब की है कि आखिर बारा जुलाई को पिडित विवार की ओर से लिखे गए खत के उन तक पहुँचने में इतने देरी कैसे हो गई वहीं लखनों के किंग जॉर्ज मेडिकल कॉलेज के ट्रॉमा सेंटर में भरती पिडिता जिंदगी और मौत के बीच जूज रही है उसकी हालत नाजुक बनी हुई है उनके वकील की हालत भी गंभीर बताई जा रही है टीम निउस नेशन तो नाव की पिडिता को हाथसे में मारने की साज़िश को लेकर तमाम तरीके के आरोप लग रहे है तरह तरह के वीडियो और चिठियां सामने आ रही है ऐसे में बड़ा सियासी सवाल भी खड़ा होता है कि आखेर उननाव की पिडिता के साथ नाइंसाफी का जिम्मेदार कौन है 33 चिठियों की फर्याद आखेर अंसुनी अब तक क्यों है आखेर क्यों सेंगर को पार्टी सेक्ट नहीं निकालती है भारतिये जनता पार्टी तो इस तरीके के कई एहन सवाल है जो इस पूरी घटना के बाद खड़े होते हैं आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं उत्तरप्रदेश के बाकपत की जहां से एक वीडियो सामने आया है जहां बरड़े पार्टी में कुछ दबंग फाइरिंग करते देखें पहले इन तस्वीरों को देखें हाथ में पिस्टल लेकर ये युवक मस्ती करते नजर आ रहा है वो बीच-बीच में हवा में फाइरिंग भी कर रहा है इन युवाओं ने हवा में दो गोलियां भी दा गी इतना इनी वाइरल वीडियो में ये दबंग युवक केक पर भी फाइरिंग करते हुए नजर आ रहे हैं फिलाल पुलिस रदकारी अभी तक कुछ भी कहने से बच रहे हैं और जांच के बाद कारवाई की बात कर रहे हैं लेकिन तस्वीरें आपके सामने जो बता रही है कि किस तरीके से हत्यारों को हाथ में लहराय जा रहा है और अब बात राजिस्तान से आई एक ख़बर की दो साल पहले राजिस्तान के अलवर में गौर अक्षकों के पिटाई से एक आरूपी की मौत हो गई थी लेगिन अब गौत जुखरी की हालत यह है कि तसकर सरेयाम फारिंग कर रहे है अलवर में गौत जुखरों ने फारिंग कर एक युबख को जखमी कर दिया बाद में एक तसकर को पकड़ कर गाउं वालों ने पिटाई कर दिया राजस्थान में बेख़ौफ गौत असकर बेबस पुलिस जनतालाचार राजस्थान के जिस अलवर में गौत असकरी के आरोपी पहलू खान की हत्या हो गई थी दो साल बाद उसी अलवर में अब गौत असकर ही लोगों पर फाइरिंग कर रहे हैं देश भर में गौवंश को बचाने के लिए कानून बनाये जा रहे हैं मंत्राले बनाये जा रहे हैं लेकिन जिस राजस्थान में बीजेपी ने गाय के लिए अलग मंत्री बनाया था उसी सूबे में सरकार और पुलिस गौत असकरी पर लगाम कसने में नाकाम रही है एक दरजन गौवंश को ले जा रहे थी तबी गाउवालों की नजर उन पर पढ़ गई गाउवालों ने उन्हें रोका और गायों के बारे में पूछताच की आरोप है कि इसके बाद गौत असकरों ने गाउवालों पर फारिंग शुरू कर दी जिसमें एक गोली जीत राम न पोच लिया और उसकी जम कर धुनाई कर दी बाद में उसे फुलिस को सौंप दिया गया पकड़े गए गोत असकर की पहचान सलीम खान के रूप में हुई है उसका अस्पताल में इलाज चल रहा है सूबे में विपक्षी दल या रोप लगाते रहे हैं कि राजस्थान में सरकार बदलने के बाद से ही तसकरों का उपद्रव बढ़ा है बीते दुनों गहलो सरकार में मंत्री शांती धारिवाल ने गाय की पूजा की मुखालफत का एक बयान दिया था जिस पर भी बीजेपी ने खुब हंगामा किया था टीम न्यूज नेशन तो गौत असकरी रोकने और गौरक्षा में मौब लिंचिंग रोकने को लेकर कई राजसरकारों के ओर से लगातार कदम उठाये जा रहे हैं कहीं कानून बने हैं तो कहीं बनाये जा रहे हैं लेकिन मुंबई में बीमसी ने एक ऐसी पहल की है जिसमें गौवंश की मौत के बाद बीमसी डेथ सर्टिफिकेट जारी करेगी ताकि उसे लेकर आने वालों को जाने वालों को किसी भी तरीके की मुश्किल का सामना ना करना पड़े 22 जुलाई 2019 जवलपुर गौत असकरी के आरोप में चार लोगों की पिटाए 19 जुलाई 2019 छपरा पशुचोरी के आरोप में तीन लोगों की पीट-पीट कर हत्या 25 जून 2019 गुरुग्राम गौत असकरी के आरोप में दो से मार पी आली की दिनों में ऐसी कई घटनाय सामने आई जिसमें गौत असकरी के आरोप में लोगों को पीटा जा रहा है कहीं तसकरों पर भील का गुस्सा फूट रहा है कहीं चोरी के शक में भील बेलगाम हो रही है गौ रक्षा में लिंचिंग और गौत असकरी को रोकना राजियों का काम है लेकिन तमाम कोशिशों तमाम दावों के बावजूर ना तो लिंचिंग की घटनाय थमने का नाम ले रही है और नहीं कानून बनने के बाद गौत असकरी का सिलसला थमा है आए दिन ऐसी घटनाओं की बाल सी आई रहती है जिसमें कहीं पुलिस प्रसाशन भिल के आगे बेबस नजर आती है तो कहीं सियासी दावपेच उसे लाचार और तमाश भीन बने रहने पर मजबूर करते हैं राजिस्थान में जहां गौत असकरों की फाइरिंग से संसनी मची है वहां 2014 से 2016 तक गौत असकरी के 300 मामले सामने आये थे इन में सबसे ज़ादा तसकरी अलवर, भरतपुर और दूसरे बॉर्डर जिलों से भी इन तीन सालों में 23,000 से ज़ादे गायों की तसकरों के चंगु लगाम लगाने में मदद मिल सकती है, साथी लिंचिंग के मामले भी कम होगे, वैसे जिस हिंदुस्तान में उत्तर से लेकर दक्षिन तक गव पूजा होती है, महां गव रक्षा के लिए कानून बनाना और पहरेदारी करना भी विडम बना से कम नहीं हो, मुंबई से श्व पात एक ऐसी समस्या की जिसकी चपेट में आकर युवाज जान कवा रहा है, उत्तरप्रदेश के एटा में पुलिस वालों का टिक टॉक वीडियो वारल हुआ है, इसमें महिला और पुरुष पुलिस कर्मी टिक टॉक वीडियो बना रहे थे, पुलिस विवाग ने इनकी जाच के बाद इन परकारवाई के सिफारिश किया है, पता चला है कि वीडियो बनाने वाले दौनों पुलिस कर्मीओं की शादी भी होने वाले थे, लेकिन वर्दी में इस तरह का वीडियो सामने आने के बाद इनका अलग-अलग तबादिला भी कर दिया गया है जली अत्तरप्रदेश पुलिस के बाद बात करते है हिंद के आस्मानी ताखस से थर रहते हैं दुश्मान पाला कोट स्ट्राइक और अभिनंदन के शौर इसे अब भी पाकिस्तान सद्वे में हैं हिंदुस्तान के इसी शौरे को बच्चे बच्चे तक पहुचाने और वायू सेना के सुनहरे इत्यास को बताने के लिए इंडियन एरपोर्स ने अपना एक आधिकार एक मोबाईल गेम लॉंच कर दिया है वीडियो गेम आपको बताएगा कि आसमान में कैसे उड़ते हैं हिंदुस्तान के वायूवी कितनी उचाई और किस स्पीड से उड़ान भरकर दुश्मनों को खाक में मिलाते हैं हमारे जो बाल हैं जो बचे हैं वो हमारी इस दुनिया की सबसे बड़ी बहुती महत्वपूर्ण सेवा में राश्यभक्ति के इस ख्वाप से उस विचार से उस मिशन से यहां उसमें भरती हो सके और उसकी उनको जानकारे मिल सके भारतिय वायसेना की मोबाईल एप में यूजर्स को थ्रिलिंग फ्लाइंग एक्सपिरियेंस मिलेगा फ्लाइट को टेक ओफ और लेंडिंग करने के अन्वप के साथ ही हवा में डॉक वाइट करने का मिशन भी गेम में शामिल है यानि दुश्मन की जहाज को हवा में मार गिराने का टास्क होगा जिस तरह बाला कोट में आतंक के अटनों को तभा किया गया था ठीक उसी तरज पर गेम खिलने वाले मिशन को अन्जान तक पहुचाने का रोमांच मैसूस कर सकेंगे इंडियन एरफोर्स का ओफिशल मोबाइल गेम एंड्रोइड और आयोएस प्लेटफॉर्म पर फ्री में डाउनलोड किया जा सकेगा इस गेम में 10 मिशन होगे और यहां ट्रेनिंग भी होगी यह गेम मुबाइल के लिए तैयार किया गया है और इसमें कई मोड दिये गए हैं इसमें ट्रेनिंग, सिंगल प्लेयर और फ्री फ्लाइट शामिल है इसकी साथ ही इस गेम में इंडियन एरफोर्स के बारे में भी बताया गया है इस गेम को खेलने पर प्लेयर्स को एरफोर्स पाइलेट और एर कॉमबेट का शांदर वर्चुल एक्स्पिरियंस मिलेगा यह ऐसी सर्विस है जो टोटली स्किल बेस्ट है आपको पता है आप कितने अच्छे हो औरों को भी पता है जैसे डॉक्टर्स होते हैं डॉक्टर्स कभी प्लेशिटी नहीं करते हैं पर लोगों को पता होता है वो कितना अच्छा डॉक्टर है उसी तरह एफोर्स भी एक स्किल बेस्ट है आपको अपने स्किल बढ़ाने हैं आपकी उतनी ही इज़त होगी दरसल भारतिय वायुसेना का इस गेम को लाने के पीछे का मकसद मनरंजन के साथ साथ भारतिय वायुसेना के पती नौजवानों को आकरशित करना है ताकि वो जादा से जादा तादाद में एरपोर्स में शामिल हो सकेगा इस गेम में एरपोर्स के मिग और सुखोई जैसे विमानों का इस्तमाल हो सकेगा यानि गेम खेल रहे व्यक्ति को मिग और सुखोई उडाने और उनसे हमले का थ्रिल भी इस गेम में हासिल होगा दिल्ली से राहुल डबास के साथ टीम न्यूज नेशन और अब बाद जमो कश्मीर की जहां अगले दो से तीन महिने के अंदर विदानसवा चुनाव की सुखबगाहर तेज हो सकती है इसी को ध्यान में रखते हुए एक तरफ जहां मोदी सरकार आतंक के खिलाफ अपनी कारवाई को लगातार आगे बढ़ाने की कोशिश कर रही है तो वहीं कश्मीर की रीजनल पार्टी खासकर मेंवुआ मुफ्ती 35 का जूटा डर दिखा कर साउथ कश्मीर में एक अलगी मोहिम चला रही है हमारे लोकल पार्टीों को क्या हो गया पता ने एक दम राज में भय और आतंक का माहोल फिर से खड़ा करने का कोशिश उन्हें ने शुरू कर दिया जो आतंक को इंडिरेक्ली सपोर्ट करते हैं उनके उपर भी करवाई करने का प्रक्रिया यहां जारी है अब उस करप्शन को भी यहां खतम करना है बीजेपी महासचिव राम माधव का ये बयां और अमिश्या का मिशन कश्मीर इस बात की गवाही दे रहा है कि घाटी में अमन चैन की बहाली के लिए सरकार कितने शिद्द से जुटी एक तरफ घाटी में सेना का उपरेशन अलाओड नौन श्टॉप चारी है मंगलवार को ही सेना ने घाटी में आतं के तीन चेरों का खात्मा कर दिया था घाटी में अमन की बैयार बहने की आहट से पाकिस्तान बखला गया है वो वाडर पर सीज फायर तोड रहा सरहत के हालातों पर ग्रे मंत्राले की पहनी नजर है वहीं बीजेपी सुबे में चुनावी मोड में नजर आ रही है दिल्ली में बीजेपी के जमू कश्मीर कोर ग्रूप की बैठक होई जिससे घाटी के हालात पर चर्चा हूँ वहीं बीजेपी का दावा है कि घाटी के एक लाग मुसलिम पार्टी से जोड़ चुके है जिससे बदलाव की जलक आ रही है वहीं बीजेपी के ड्राइब से डरी पीडीपी नेता मैवुवा मुफती ने भी अपनी पार्टी का सज़ता अभियान शुरू कर दिया जिसमें लोगों को 35A पर परगला कर पार्टी से जोडने की कोशिश कर रही है इस बीच सुरक्षा और जाच एजिंसिया भी घाटी के गुनेगारों पर शिकंजा खसने में दिन राद जुटी है NIA, ED और Income Tax Department ने मिल कर एक जुएंट ऑपरेशन शुरू कर दिया जिसका मखसर घाटी में आतंकियों के हमदर्दों को ढून निकालना है चाहे वो अलगावादी हों या फिर सियासी दलों से जुड़े ने था जो पलिटिकल विल है, जो डिफेंस की परपेडनेस है उन सारे चीजों को मिलाके जमुहिन कश्मीर की प्रॉलम को सॉल्व करने के लिए ये एक पॉजिटिव करने है माना जा रहा है कि जुएंट ऑपरेशन के जरिये के इंद्रिये जाच अजिशन सिया उन लोगों पर शिकंजा कसने में खामयाब होंगी जो किसी ना किसी तरह आतंकियों की मदद करते रहे है माना जा रहा है कि इससे टेरर फंडिंग पर रोक लगेगी और घाटी से आतंको पूरी तरह खर्म करने में भी मदद मिलेगी दिलिस रुमान उनलाख खान के साथ इद्रीस लोन न्यूस नेशन श्री नगर चलिए अवा आपको दिखाते हैं कुछ हैरान करने वाली तस्वीर है गिलहरी की दिलेरी से डर कर हिरर के बच्चे को भागते आपने कभी देखा है क्या पेड पर से गिलहरी छलांग लगाती है और ये हिररन डर के मारे वहां से भाग पड़ी होती है गिलहरी का कौतु हल हिरर के लिए ऐसा है कि वो बार-बार उसे पास से देखना चाहती है लेकिन गिलहरी के आक्रामा क्रवये से हिररन को डर लग रहा है पर्वत्योहारों पर भारत में रंगोलियां बनाते आपने बहुतों को देखा होगा लेकिन ऐसी रंगोली बनाने वाली कलाकार शायद नहीं देखी होगी इनके हाथों में कला के रंग ऐसे गिरते हैं कि दो मिनट से भी कम वक्त में सड़क पर हूपसूरत चित्रकारी तयार हो जाती है महाराश में पंडरपूर यात्रा के दौरान बनाई गए ये रंगोली हैरान करने वाली है बारिश के दिनों में रोशनी पर कीट पतंगों को आते आपने देखा होगा लेकिन लॉस वेगास में इस टिड्डी दल का आतंक चाया हुआ है शाम को टिड्डियों का हमला ऐसा हो रहा है जिसे देखकर बारिश का भ्रहम होता है लॉस वेगास में और सथ से दोगनी बारिश के कार टिड़े यहां देखे जा रहे हैं म्यूजिक की बीट्स पर तोता का ऐसा हिप हॉप आपने शायद ही पहले दिखा होगा इसके मालिक की उड़ियां क्या थे रिखती हैं यह तोता आपने दोनों पाउं को उठा कर म्यूजिक का साथ देने वकता है